अभीरा अर्मान के बीच में क्या फिर से आने वाली है रूही क्या रूही करेगी अर्मान अभीरा के बीच में आकर सब कुछ परबाद चलिए बताते हैं क्या होने वाला है स्टार प्लस के मोस्ट पॉपिलर सीडियल ये रिष्टा क्या कहलाता है के आने वाले ट्रैक में बेहद ही रोमांटिक अंदाज में दोनों जूला जूल रहे हैं अभीरा जूला जूल रही है तो और मान उसे जूला जूला रहा है वहीं दूसरी तरफ रूही है जो की बहुत परिशान है लेकिन उसको भई आप देख सकते हैं किस तरह से मनीश स्वर्णा ये सब पैंपर कर करने की कोशिश कर रहे हैं उसे भी झूला जूला रहे हैं बात करें विद्या की तुविद्या अपने सुहाग यानि की माधव के लिए बहुत परेशान है वह चाहती है किसी भी तरह से बसमाधम घर आ जाए अर्मान जो है वह भी दादी सा के खिलाफ जाने वाला है चल य अब देखेंगे कि अपनी मा को परिशान देखकर रोता हुआ देखकर अर्मान बिल्कुल खुश नहीं होगा विद्या जो है हाथ में फोटो लेकर माधव की रोती हुई नजर आती है स्तैयार है सब कुछ है लेकिन उसे अपने सुहाग की कमी महसूस हो रही है वही आप देख सकते हैं किस तरह से अर्मान जो है वो भी बहुत परिशान है वो जाता है और कावेरी को सुनाता है कि अगर आप चाहती तो माँ और पापा के बीच में सब कुछ सही हो सकता था लेकिन आपने कभी चाहा नहीं आपकी एगो आपका एटिट्यूड हमेशा से आपके लिए उपर रहा है और ये सारी बाते ही वो पूरे परिपार के सामने कावेरी से कहता है कावेरी यानि कि दादिसा जो है वो अर्मान को चुप कर आने की कोशिश करती है क्योंकि अर्मा कॉल पर वो देख लेती है विद्या किस तरह से रो रही है वो उसको परिशान नहीं देख सकती इसी के चलते हैं अभीरा जो है बार-बार माधव को फोर्स करती है कि प्लीज पापा आप चले जाए तो वहीं माधव अभीरा से कहता है देख अभीरा तुझी मैंने अपनी नहीं से बाहित हों कि अभीरा को देखकर लेकिंट क्या क्योंकि जुए जू को आपके कहना योगा है। चैनल को सबस्क्राइब करें और फेजबुक के पेच को फॉलॉυ